Welcome to my channel, World of Information आज मैं आपको गाज़ा और चुकंदर के जूस के फायदों के बारे में बताने वाली हूँ तो स्टॉर्ट करते हैं सर्दियों के मौसम में गाज़ा और चुकंदर मार्केट में आसानी से मिलने वाली चीजों में से एक हैं दोनों को सेहत के लिए बहुत फायदे मंद माना जाता है इन दोनों को आप अपनी डाइप में सलाथ, सूप और जूस के रूप में इस्तिमाल कर सकते हैं गाज़ा और चुकंदर दोनों के जूस का सेवन करने से इम्म्यूनिटी को मजबूत बनाया जा सकता है असल में सर्दियों के मौसम में इम्म्यूनिटी काफी कमजोर पर जाती है ऐसे में इम्म्यूनिटी का मजबूत होना बहुत जरूरी है मजबूत इम्म्यूनिटी शरीर को वाइरल फ्लू से बचाने में मदद कर सकती है चुकंदर में पोटेशियम, जिंग, केलशियम, आयोडीन, मेगनीशियम, फॉसफोरस, सल्फ़क, विटामिन B1, B2, B6 जैसे गुन पाए जाते हैं तो, वही गाज़ में विटामिन C, केरोटीन अड़ और बीटा केरोटीन जैसे तत्व पाए जाते हैं जो शरीर को कई लाग पहुचाने में मदद कर सकते हैं गाज़ और चुकंदर स्किन के लिए कई मामलों में फायदे मंद होते हैं गाज़ और चुकंदर आयरन, विटामिन और मिनरल्स के काफी अच्छे सोर्स हैं जो स्किन को डीटॉक्स करने के साथ साथ शरीर से विशाक पदार, टॉक्सिक सबस्टंसिस को बाहर निकालने का काम भी करते हैं इस सित्वचा साफ और निक्षरी दिखती है गाज़ और चुकंदर जूस की सेवन सित्वचा की कोशिकाई या स्किन सेल्स, स्किन सेल्स हेल्दी होते हैं और महासों, फोरेफूसियों की समस्याव से भी बचे रहते हैं सर्दी के मौसम में इस जूस को पीने से स्किन की ड्राइनेस दूर होती है और स्किन ग्लो करती नजर आती है गाज़ और चुकंदर में फाइबर, विटामिन सी, फॉलेट, विटामिन बीच है, लेगनेशियम, आयरन, फोस्फोरस आधी तत्वा होते हैं जो स्किन सल्स की मरम्मत करने में मदद करता है तो आईए जानते हैं कि बिंटर में गाज़ और चुकंदर का जूस पीने से तवचा को क्या-क्या फाइदेट बेनेफिट्स मिलते हैं एक, इम्यूनिटी, गाज़ और चुकंदर के जूस का सेवन कर इम्यूनिटी को मजबूप बनाया जा सकता है गाज़ में विटामिंग सी और चुकंदर में पोटेशियम, जिन, कैल्शियम, आयोडीन, मेगनीशियम जैसे गून पाये जाते हैं जो इम्यूनिटी को मजबूप बनाने में मदद कर सकते हैं 2. मोटापा मोटापा कम करने के लिए सर्दियों के मौसम को सबसे अच्छा मौसम माना जाता है वज़न घटाने के लिए आप चुकंदर, गाज़ और पालक के जूस का सेवन कर सकते हैं इसमें कैलोरी की मात्रा बहुत कम पाये जाती है जो वज़न को घटाने में मददगार हो सकता है 3. स्ट्राइस गाज़ के जूस में बीटा कैरोटीन भरकूर मात्रा में होता है गाज़ और चुनकदर के जूस में पाए जाने वाले गुन स्ट्रैस की समस्या को कम करने में मदद कर सकते हैं चार, स्किन गाज़ और चुकंदर का जूस पीने से तवचा हाइडरेट रहती है ये स्किन से डेटसास की उपरी परत हटाने, स्किन को सोफ्ट और शाइनी बनाने में मदद कर सकता है पाच, पाचन पाचन की समस्या से परेशान रहते हैं तो आपके लिए गाज़ और चुकंदर के जूस का सेवन करना फायदे मंद हो सकता है इसमें पाई जाने वाले गुन पाचन तंत्र को मजबूत बनाने में मदद कर सकते हैं 6. निखार लाए सूर्य की हानिकारक किरनों की वज़े से कई बार तवचा दल, रूखी और बेजान नजर आती है जबकि इस जूस को रोज पीने से आपकी तवचा की रंगत में धीरे-धीरे निखार आने लगता है और तवचा शाइनी दिखती है 7. एजन प्रोसेस को रोके गाज़ और चुकंदर का जूस पीने से बढ़ती उम्र के लक्षनों को कम किया जा सकता है एजन के लक्षन जैसे चुर्या, महां से, धब्बे और महीन रेखाएं आदी दूर होती है और चुकंदर में मौजूद एंटियोक्सीडेंट फ्री रेडिकल्स के प्रभाव को कम करता है गाज़ और चुकंदर दोनों में विदामिने, केरोटे नॉइट्स और एंटियोक्सीडेंट्स होते हैं जो फेशियल टिशू को टाइट करने और ब्लड सकुलेशन को बहतर करने में मदद करते हैं सर्दी के मौसम में ड्राइनेस की समस्या को कम करने के लिए आप गाज़व और चुकंदर का जूस पिए यह जूस त्वचा को नेचूरली हाग्रेट, मौयस्चराइज करते हैं और स्किन को सौफ्ट, ब्योईंग बनाने में मदद करते हैं 9. दाग धब्बे होते हैं दूर, इसके सेवन से त्वचा पर मौहासे या एकने की समस्या तो दूर होती ही है, इसके दाग और धब्बों को भी धीरे धीरे कम हो जाती है 10. मौहासे को रखे दूर, गाज़, चुकंदर में मौजूद तत्वा बॉडी को डीटॉक्स करती हैं जिससे त्वचा हेल्दी रहती है और मौहासे आधी दूर रहते हैं ऐसी ही और जानकारी के लिए विडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करें तक्स फर वाचिंगू